नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। प्रत्येक माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को मासिक शिवरात्रि मनाई जाती है। शिव महिमा से संबंधित कई पौराणिक ग्रंथों में मासिक शिवरात्रि के महत्व का उल्लेख मिलता है। इस व्रत को करने से विवाह की बाधाएं दूर होती है और वैवाहिक जीवन की समस्याओं से भी मुक्ति मिलती है। शिवरात्रि पर भगवान शिव की विधिवत पूजा अर्चना करने से मनुष्य के सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। वैशाख माह की शिवरात्रि साल 2021 में 9 मई 2021 को है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि चतुर्दशी की तिथि क्या रहेगी, निशिता पूजन का समय क्या रहेगा और क्या है पूजन की विधि। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी मासिक शिवरात्रि व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। मासिक शिवरात्रि के दिन व्रत करके भगवान शंकर की विधि विधान से पूजा की जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार मासिक शिवरात्रि के दिन व्रत करने और पूजन करने से घर में सुख समृद्धि आती है। आइए जानते हैं कि मासिक शिवरात्रि की पूजन विधि क्या है। मासिक शिवरात्रि का पूजा विधान त्रयोदशी तिथि यानी एक दिन पहले से शुरू हो जाता है। त्रयोदशी तिथि के दिन प्रदोष काल में भगवान शंकर की पूजा आराधना करें और मासिक शिवरात्रि व्रत का संकल्प लें। चतुर्दशी के दिन प्रातः उठकर स्नान आदि से निवृत्त होने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करें। उसके बाद धूप दीप जलाएं। पंचामृत और गंगा जल से भगवान शंकर का अभिषेक करें। भगवान शंकर के मंत्रों ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए शिवलिंग पर बेलपत्र, भांग, धतूरा अर्पित करें। शिव जी का स्मरण करते हुए पूरा दिन निराहार रहकर शिवरात्रि का व्रत करें। रात्रि के चारों पहर में शिव जी की पूजा करें और अगले दिन प्रातः जरूरतमंद लोगों को भोजन कराएं, उन्हें दान दक्षिणा दें। उसके बाद व्रत का पारण करें। वैशाख माह की शिवरात्रि का व्रत साल 2021 में 9 मई 2021 दिन रविवार को है। वैशाख कृष्ण चतुर्दशी तिथि का प्रारंभ होगा 9 मई की शाम सात बजकर तीस मिनट पर और समाप्ति होगी 10 मई की रात नौ बजकर पचपन मिनट पर। निशिता काल पूजन का समय रहेगा 9 मई 2021 दिन रविवार को रात के ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से बारह बजकर अड़तीस मिनट तक। कुल अवधि रहेगी बयालीस मिनट की। मेरे वीडियो में अंत बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।